अब बीए, बीकॉम, बीएसी और में, एमकॉम करें विश्वकी सबसे बड़ी उनिवरस्टी इग्णू से सॉल्ड असाइन्मेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें, संपर्क करें महाकाल कप्यूटर्स, डियवी कॉलेज गेट के सामने सिवा नमस्कार आप देख रहे हैं, लाइटे न्यूज और मैं हूँ आपके साथ अक्षिरा आर्या, बिहार के बकसर के रहने वाले एक वैक्ती को दुबई की पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, जानकारी के मताबिक फरजी पासपोर्ट और चेक बाउंस के मामले को लेकर यह गिरफ्तार किया है, 28 फरवरी को वह घर वापसी के लिए आबुदावी एरपोर्ट पहुँचे थे, तभी वहां की प्रशासन के निर्देश पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, इस मामले के डेड़ महबाद राजिश की पतनी सुनिता सिंग ने डियम को आवेदन देक कर मदद की गुहार लगाई है, पतनी ने बताया कि पती का पासपोर्ट कहीं गुम हो गया था, किसी दूसरे ने उनके पासपोर्ट नंबर पर खेल किया है और कई कमपनियों को चेक देकर चूना लगाया है, घटना के संबंद में सुनिता का कहना है कि 2014 में बने उनके पती का पासपोर्ट कहीं खो गया था, उन्होंने दूसरा पासपोर्ट बनवाया था, पती ने पासपोर्ट खो जाने की सिम्री थाने में प्राथमी की भी दर्ज कराई थी, जिसके आधार पर उन्हें दूसरा पासपोर्ट मिला था, इस बीच उनके पुराने पासपोर्ट नं इधर घरवापसी के दौरान पती के नए पासपोर्ट को दुबई पुलिस ने फरजी बता दिया और गिरफतार कर लिया इस मामले में डियम ने बताया कि महिला का आवेदन मिलने के बाद दूताबास से संपर्क किया गया है जानकारी मिली है कि राजे सिंग दुबई में पकड़ा गया है और डियम ने बताया कि दुबई में अभी जाच चल रही है जाच करने के बाद ही इस मामले में कुछ कहा जा सकता है विल्हाल इस खबर पर इतना ही देखते रहिए लाइव जैन न्यूज